दोस्तों कैसे हो आप लोग आज की इस वीडियो में अपन बात करने वाले हैं इलेक्रिक टेक्टर के बारे में अगर दोस्तों आप एक किसान हो तो ये वीडियो आपके काम की होने वाले ही क्योंकि इस वीडियो में आपके लिए लेकर आया हूँ इलेक्रिक टेक्टर और अब दोस्तों आपको डीजल की जोरत नहीं पड़ेगी और इसकी कीमत वगएरा भी मैं आपको बताने वाला हूँ बस घर पर आरम से चार्ज कीजी और आपके खेत वगएरा में काम लीजी अगर आपका खेत में हल वगएरा चलाते हो तो आपको काफे चाधा यूसपूल ये रहेगी तो आपको क्या करना होगा दोस्तो की आपको ये उलेक्ट्रिक स्कूटर बुकिंग हो जाए उसके लिए दोस्तो ये कब लॉण्च होगा मैं आपको सारी जानकरी देने वाला हूँ और इसकी कीमत क्या रहेगी वो भी मैं आपको याँ पर बता दूँगा बात का पहला electric tractor launch कर दिया गया है company ने इसकी दोस्तों जो कीमत रखी है वो 5,99,000 रुपे रखी है company ने इसका नाम Tiger Electric रखा है latest technique पर बना यह electric दोस्तों जो tractor है वो यूरोप में डिजाइन किया गया है यह emission free tractor है जो आवाज नहीं करता है किसानों को नई रहेगी अब diesel की जोरत सोना लिका electric tractor ने की है entry और electric tractor को भविश की खेती किसान के लिए बड़ी उपलब्दी के तोर पर देखा जा रहा है यह electric वानों जैसे की car, motorcycle, bus या फिर अन्य commercial गाड़ियों की तुलना में electric tractor के जौदा सफल होने की संभावना है इसके किफाईती होने पर जौदा पावर देने और परियावरण अनुकल होने से कई आहम फाइदे भी आपको दोस्तों मिलने वाले इसे में यह का जा सकता है कि electric tractor भविश की खेती के लिए शानदार विकल्प बन सकते हैं मुझूद वक्त में बारती बाजार में electric tractor की कीमत पांचलाग रुपे से शुरू हो जाती है यह आज के टेक्टर बाजार की तुलना में बहुत मंगा नई माना जार रहा है अब अपन बात करते हैं जो यह सोनालिका का electric tractor launch होने वाला है इसमें आगे की तरफ 6 और पीछे की तरफ 2 gear आपको देखने को मिलते हैं इसकी seat भी बैद आरम दायक है इसके आगे के tire की size 5-12 है जबकि पीछे के tire की size 8-18 है इसमें IOB brake system जो गाड़ी पर driver के control को बेहतर बनाता है इसकी भार उठाने की शमता 500 kg है इस गाड़ी से किसान जुताई, ट्रोली, ग्रास, कटर, इस पेर जैसे काम कर सकते हैं इस टेक्टर से कोई भी गर्मी heat नहीं निकलती है इसलिए इसे किसानों के लिए काफी आरम दायक माना जा रहा है इसके साथी diesel engine की तुलना में maintenance भी काफी कम लगता है क्योंकि इसमें बेहत कम parts यूज किया जाता है सोनालिका ने भारत में अपना पहला टेक्टर लॉंच किया है हेदराबाद की इस कमपनी ने तीन टेक्टर लॉंच किये इन तीनों टेक्टर की शमता 700 पावर, 35 और 55 होर्स पावर है कमपनी का दावा है कि इन टेक्टरों को चलाने का खर पर अगर डेजल टेक्टर की तुलना में काफी कम आएगा इसकी कीमत 6 लाग से 8 लाग के बीच है इन टेक्टर में एक electric circuit control unit होता है अब दोस्तों सोनलिका टेक्टर electric की आपको थोड़ी विशेषता है बता देता हूँ उच्च गुणवत्ता वाली बेटरी को home charging point पर निमित रूप से 10 गंटे में असानी से इसे चार्च किया जा सकता है कमपनी एक fast charging vehicle भी प्रदान करती है जिससे साथ दोस्तों Tiger electric को केवल 4 गंटे में चार्च किया जा सकेगा ये डीजल और पेटरोल इंजन की तुलना में परियावन के अनुकुल और किफायती है क्योंकि चलने की लागत लगबग 75 परतिशत कम हो जाती है कुशल उर्जार जर्मन डिजाइन इलेक्रिक मोटर 24.99 किलोमेटर परतिगंटे की टोप स्पीड और 8 गंटे के बेटरी बेकप के साथ उच्चे शक्ती गनत और अधिक्तम टोप परदान करता है सोना लिका के शांदार और विश्वशनी टेक्टर प्लेटफोर्म पर बनाय गया जो इसे हर समय उच्चे परदर्शन के साथ किसानों के लिए अनुकूल और उप्योग में आसान बनाता है सोना लिका टाइगर टेक्टर 5000 गनते या फिर 5 साल की वारंटी के साथ आता है टाइगर इलेक्टरिक किसानों के लिए बेतर आराम का आश्वशन देता है क्योंकि इंजन से कोई गर्मी इस्तान तरित नहीं होती है तो दोस्तों आज की इस वीडियो में अपने बात करीए सोना लिका टाइगर इलेक्टर के बारे में जिसके दोस्तों मैंने आपको स्पेसिफिकेशन फीचर्स बता दिये हैं और प्राइज आपको इस टैटिंग में मैंने बता दी थी आशा करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा और अगर आप एक अच्छा इलेक्ट्रिक यहाँ पर टेक्टर लेना चाहते हो तो आप दोस्तों सोनली का टेक्टर पर जा सकते हो काफी अच्छा आपको यहाँ पर थोड़ा बहुत डिसकाउंट भी मिल जाएगा और काफी अच्छे स्पेसिफिकेशन के साथ आता है गाउं वगरा में अगर आप खेती करते हो तो आपके लिए काफी अच्छा उप्शन होगा आपका पेट्रोल बजाएगा डिजल बचाए आता है ग्टान डिल एता है ऊटी अच्छा करते हं